Hello everyone, I am Neha and welcome back to my channel. In this video we will talk about ethnography in research. ये प्रीवियस ईयर में एग्जाम्स में बहुत बहुत बार रिपीट हुआ है, तो इसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। बेसिकली ये जो टॉपिक है ये MPC005 का टॉपिक है, ब्लॉक 4 एंड यूनिट 1, ठीक है। तो अच्छे से इसको आप प्रिपेयर कर लेना। इससे रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं, 10 मार्क्स के, 6 मार्क्स के एंड 3 मार्क्स के, वो मेरे चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हो, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, जो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा कि प्रीवियस ईयर में किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं। ऑल ओवर बुक का जितना भी MPC005 के जितने भी टॉपिक हैं, यूनिट वाइज, ब्लॉक वाइज, कौन से ब्लॉक से कितने क्वेश्चन आए हैं, किस यूनिट से कितने क्वेश्चन आए हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं, 10, 3, 6 मार्क्स के, वो सारे उसमें मेंशन है, ठीक है, आपके लिए हेल्पफुल होगा। सो स्टार्ट करने से पहले मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना for more videos. So let's begin the topic. तो सबसे पहले हम ethnography जानते हैं कि क्या होता है ethnography. Ethnography बेसिकली एक साइंटिफिक डिस्क्रिप्शन है of different races and culture को जानने का, ठीक है। तो बेसिकली, अ, जो ethnography है इसको हम ethno methodology and methodology of people के नाम से भी जान, जानते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो ethnography है ये क्वालिटेटिव मेथड है, ठीक है। इस टाइप की जो रिसर्च होती है, रिसर्च मेथड जो होती है, ये बेसिकली हमारे जो कल्चर के से काफ़ी क्लोज होके ऑब्जर्वेशन करके, एक्टिवली पार्टिसिपेंट के साथ ऑब्जर्वेशन करके, उनके साथ रहकर ये रिसर्च की जाती है, इस मेथड को यूज़ किया जाता है। ये फोकस करता है हमारे on history, social cultural phenomena on a community. Community एक मीन्स कि कोई कल्चर, बेसिकली कोई कम्युनिटी है, कोई कल्चर है, जैसे हमारा ही मान लीजिए कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई इतने सारे हैं, और सबके कितनी, हर कम्युनिटी के अलग-अलग फेस्टिवल हैं, अलग-अलग, अ, क्या कह सकते हैं, रिचुअल्स हैं, तो उसको और डीप में जान, जानते हैं with the help of this method, ठीक है। तो ethnography में रिसर्चर क्या करता है, कलेक्ट करता है information regarding the social cultural phenomena from a lot of people belonging to the, the community under study, ठीक है। कम्युनिटी के बिहाफ से ही जो रिसर्चर होता है वो अपने रिसर्च के लिए, अ, सैंपल को कलेक्ट करता है। जैसे कि मान लीजिए कि किसी एक कम्युनिटी के पर्सन को उसने, अ, डेटा कलेक्ट किया ना आइडेंटिफाई किया उसकी कम्युनिटी के बारे में, तो वो एक तरीके से ना चेनिंग प्रोसेस करता है। यहाँ पे चेन सैम्पलिंग का यूज़ करता है कि आप किसी एक पर्सन से लिया डेटा तो उसको कहता है कि अगर आपके नोन में और भी कोई है तो वो उनको भी बताइए, जिससे कि मैं और इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकूँ। हो सकता है इससे कुछ मिस हो गया जो ये अपने कम्युन अपने कल्चर के बारे में न जानता हो, वो सेकंड पर्सन बता देगा। तो इस तरीके से वो चेन के थ्रू बहुत सारे लोगों से मिलके अपने क्या करता है, सैंपल को कलेक्ट करता है। एंड समटाइम्स क्या होता है, रिसर्चर जो है वो उस जैसे किसी ट्राइब्स से ट्राइब्स की कल्चर के बारे में जानना है तो उस ट्राइब्स के यहाँ जाकर वो रह कर क्या करता है, उनको पहले कॉन्फिडेंटली उनका कॉन्फिडेंस जीतता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करते हैं, अपने डेटा को कलेक्ट करते हैं। बहुत सारे मेथड हैं जिसको हम अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि जैसे कोई रिसर्चर जो एक आइलैंड है वहाँ पे ट्राइब्स हैं, वहाँ उसके कल्चर के बारे में रिसर्च करना चाहता है, तो ये रिसर्च क्या होगी, ethnography होगी। वहाँ पे वो रिसर्चर क्या है, जाएगा वहाँ उन लोगों के साथ रहेगा, पूरा कल्चरल इमर्जन हो जाता है, तब जाके वो अपने डेटा को कलेक्ट करता है। और क्या होता है कि जो ट्राइब्स होते हैं ज़्यादा किसी पे इतना बिलीव नहीं करते हैं, ट्रस्ट नहीं करते हैं। जब तक आप उनके कल्चर में घुलेंगे नहीं, जब तक आप उनके साथ रहेंगे नहीं, ना ही उनके उनके कल्चर के बारे में पता चलेगा, ना ही वो खुल के आपको बता पाएंगे। तो इसलिए रिसर्चर जो होते हैं महीनों महीनों सालों सालों वहाँ जाकर रहते हैं और उसके बेसिस पे अपनी स्टडी को करते हैं, ठीक है। तो कुछ अजम्पशंस हैं इन ethnography, ये भी टॉपिक बहुत बार आया है, आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। तो सबसे पहला पॉइंट है ethnography में कि ethnography का मेन ऑब्जेक्टिव होता है कम्युनिटी कल्चर की समझ की कित त, किस तरीके से आप इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं इस पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्योंकि उसकी कम्युनिटी कल्चर की एक्सप्लेन करना ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है ethnography research में। कभी-कभी क्या होता है कि रिसर्चर जो होता है ओवर एस्टिमेट हो जाता है रोल ऑफ कल्चरल परसेप्शन को लेकर, जिसकी वजह से वो जो रिसर्च है वो इफ़ेक्टेड हो जाती है, ठीक है। तो इसका भी ध्यान रखना चाहिए एक रिसर्चर को, अंडर एस्टिमेट या ओवर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, ओके। तो सेकंड पॉइंट है कि जो रिसर्च होती है, जो कम्युनिटी होती है, वो जितनी ही इम्पॉर्टेंट होती है उतनी ही डिफ़िकल्ट होती है टारगेट कम्युनिटी को जिस पे कि रिसर्चर जो है रिसर्च करना चाहता है। जो नेचर है साइज ऑफ कम्युनिटी का as well as individual perception का, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, that need to be studied, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरीके से अपना नज़रिया, एक अपना परसेप्शन उस पर्टिकुलर कम्युनिटी पर रखते हैं, ठीक है, समझते हैं।
नेक्स्ट आते हैं ethnography further assume that the researcher is an expert. वो जो रिसर्चर है, जो पर्टिकुलर कम्युनिटी या कल्चर पे रिसर्च करना चाहता है, वो एक एक्सपर्ट होना चाहिए, ठीक है। Through with the norms and mores of the culture, जो भी रीति रिवाज होते हैं, जो नॉर्म्स होते हैं किसी कल्चर को लेकर, उसका एक्सपर्ट होना चाहिए। जो रिसर्चर है वो language spoken in the community में एक्सपर्ट होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि वो प्रॉपर तरीके से उस कल्चर को इमर्जन कर सके, मतलब उसमें डूब सके, जिससे कि उसकी रिसर्च और भी एक्यूरेट हो, ठीक है। जो डेवलपमेंट ऑफ थ्योरी वो क्रिएट करेगा वो इसी पे बेस्ड होगी कि किस तरीके से वो एकदम बिल्कुल ही डूब जाता है और अच्छे तरीके से उनकी लैंग्वेज को, उनके कल्चर को, उनके रीति रिवाज को, आ, उनके रिचुअल्स को समझता है। ये कुछ अजम्पशंस हैं आपके ethnography के। अब नेक्स्ट आते हैं Types of ethnography. तो बेसिकली फोर टाइप्स की ethnography research होती है, जिसमें फर्स्ट है मैक्रो ethnography, सेकंड है माइक्रो ethnography, थर्ड है एमिक पर्सपेक्टिव्स एंड फोर्थ है एटिक पर्सपेक्टिव। तो वन बाय वन इसको देख लेते हैं ये क्या होता है। तो मैक्रो ethnography जो होती है वो लार्ज नंबर पर हम स्टडी करते हैं, ठीक है, लार्ज लार्ज पॉपुलेशन पे, ग्रुपिंग पे। जैसे कि मान लीजिए कि हमें इंडिया और किसी अदर कंट्री का, मान लीजिए टर्किश, इनके कल्चर के बारे में जानना है, तो हम अगर रिसर्च करेंगे तो ये हमारी होगी मैक्रो ethnography, ठीक है। एंड नेक्स्ट आते हैं micro ethnography. Micro ethnography means कि नैरो लेवल पे हम किसी रिसर्च को कर, कर रहे हैं, जैसे कि लोकल गवर्नमेंट और मेंबर ऑफ कांग्रेस के ऊपर हम अपनी स्टडी को कर रहे हैं, ठीक है, या तो फिर लोकल गवर्नमेंट या फिर टेररिस्ट दोनों के कल्चर के बारे में जानना है, तो ये भी हम ethnography माइक्रो ethnography के अंडर में आता है, ठीक है, जो नैरो लेवल की होती है। और एमिक पर्सपेक्टिव क्या है? एमिक पर्सपेक्टिव है कि हम किसी भी कल्चर के इनसाइडर के पर्सपेक्टिव को जानना। जैसे कि मान लीजिए कि हमारा हिंदू कल्चर है, ठीक है, मेरा हिंदू कल्चर है, अब हम इस हिंदू मैं अपने इस हिंदू कल्चर के इंटरनली कि आप अपने कल्चर को लेकर क्या सोचते हैं, क्या पर्सपेक्टिव है आपका, ठीक है। जैसे मैं किसी भी अपने नेबर से पूछ सकती हूँ जो कि हिंदू हैं, ठीक है, वो होता है एमिक पर्सपेक्टिव। जैसे आप समझ गए होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है कि emic perspective definition is the perspective of a person inside the culture also known as an insider's perspective. इस जो टाइप है इसको एमिक पर्सपेक्टिव के साथ साथ इनसाइडर पर्सपेक्टिव भी कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि वो इन ग्रुप से कल्चर को कलेक्ट करता है, पर्सपेक्टिव को जानता है, ठीक है। अब आते हैं एटिक पर्सपेक्टिव। ये ठीक एमिक पर्सपेक्टिव्स के उल्टा है। जैसे कि हम इनसाइड द कल्चर के बारे में जानते हैं, पर्सपेक्टिव के बारे में जानते हैं। और यहाँ पर सेम है कि आउटसाइडर पर्सपेक्टिव, किसी पर्टिकुलर रिलीजियन कल्चर के बारे में हम किसी बाहरी आदमी से पूछते हैं, आउटसाइडर के से पूछते हैं उसके पर्सपेक्टिव को कि इस पर्टिकुलर कल्चर के बारे में आप क्या जानते हो, क्या सोचते हो, क्या परसेप्शन है आपका, क्या पर्सपेक्टिव है, ठीक है। ये होता है एटिक पर्सपेक्टिव। आई होप आपको समझ में आया हो। अब नेक्स्ट एंड लास्ट आते हैं स्टेप्स ऑफ ethnographic मेथड में। स्टेप्स क्या-क्या होते हैं, तो सेवन स्टेप्स हैं यहाँ पे, चलिए वन बाय वन इसको देखते हैं। सो बेसिकली सबसे पहला ethnography मेथड का स्टेप होता है begins with selection of a culture. कौन से कल्चर पे आप अपनी स्टडी करना चाहते हैं, ठीक है। तो जो रिसर्चर होता है सेलेक्ट द कल्चर, कम्युनिटी और पॉपुलेशन अकॉर्डिंग टू हिज और हर इंटरेस्ट, ओके। नेक्स्ट आते हैं रिव्यू ऑफ लिटरेचर। जब सिलेक्शन हो जाता है पर्टिकुलर कल्चर कम्युनिटी का, तो उसके बाद हम क्या करते हैं, अ, उससे रिलेटेड जितनी भी प्रीवियस ईयर की रिसर्च हुई हैं उसको हम थोड़ा सा स्टडी करते हैं, ब्रीफ आइडिया लेते हैं, हिस्टोरिकल स्केचेस लेते हैं, जिससे कि हमें उस सेलेक्ट जो हमने कल्चर सेलेक्ट किया है उसके बारे में थोड़ा सा हमें आइडिया मिल जाए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आते हैं आइडेंटिफिकेशन ऑफ वेरिएबल। जब आप रिसर्चर आइडेंटिफाई कर लेता है वेरिएबल का जो उसके इंटरेस्ट का होता है, as well as the member of the culture and needs to be explore, जो कि उसको एक्सप्लोर करने में क्या होता है, हेल्प मिल जाती है, ठीक है। अब फोर्थ आते हैं एंट्री। जब ये थी, तीन स्टेप कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके बाद क्या करता है ethnographer try to enter the culture, ठीक है। वो उस कल्चर में एंटर करने की कोशिश करता है और उस पर्स उस कल्चर के मेंबर को, आ, उस कल्चर के जो, आ, उस कल्चर के मेंबर हैं, उस कल्चर के मेंबर की तरह बनकर उसको एक्सेप्ट करता है उस कल्चर को, ठीक है। फिफ्थ स्टेप पे आते हैं इसके बाद cultural immersion. Culture immersion means होता है कि एकदम पूरी तरह से डूब जाना, ठीक है। महीनों सालों वहाँ पे रह के उनकी जो, अ, कल्चर है उनके बारे में जानना, वहाँ पे रहना और इंफॉर्मेशन गेन करना, using them to gain at more information in a chaining process, ठीक है। और चेनिंग प्रोसेस के थ्रू और भी ज़्यादा क्या करना, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना, ठीक है। अब आते हैं सिक्स स्टेप पे। जब after gaining the confidence of the respondents, जो भी आपका सैंपल है, पॉपुलेशन है, तो रिसर्चर क्या करता है, फिर उसके बाद इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करता है, डेटा को कलेक्ट करता है in form of observational transcripts and interviewing, recording and tapings, tappings, ठीक है। जो टैप होते हैं उसमें रिकॉर्ड भी करते हैं, ठीक है।
इस तरीके से डेटा कलेक्ट कर सकते हो। एंड लास्ट आता है development of theory. After analysing the data the researcher formulate theory on the basis of interpretation of the result and reports achieve. ठीक है, कि मान लीजिए कि आप जो पहले रिसर्च हुई है उससे क्या डेवलपमेंट हुआ है, कुछ पहले की जो थ्योरी थी उनसे कुछ उन ट्राइब्स में उस कल्चर में कुछ डेवलपमेंट हुआ है, क्या चेंजेस आए हैं, इस तरीके की डेवलपमेंट थ्योरी उसमें आप जो रिसर्चर है उसको राइट करनी पड़ती है। ठीक है, ये लास्ट स्टेप है development of theory. I hope ये टॉपिक आपको समझ में आया हो। समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें for more videos. Next video में हम न्यू टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Thanks for watching.